सेलो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल क्रिकट एक्सपोर्ट में दोस्तों अफगानिस्तानी क्रिकट टीम तीन वंडे मैचो की सीरीज खेलने के लिए बंगलादेश के दोरे पर है और इस सीरीज के तीनों वंडे इंटरनेशनल मुकाबले जो की 5, 8 और 11 जुलाई को क्रमसा खेले जाएंगे ये तीनों मुकाबले खेले जाने है जहूर आमद चौदरी क्रिकट इस्टेडियम पर जो की चटो ग्राम में इस्तित है जिसे हम चिटो गॉंग के नाम से भी जानते हैं और आज के इस वीडियो में हम जहूर आमच चौधरी क्रिकेट स्टेटियम चटोग्राम के लिए पिछ रिपोर्ट लेके आये हैं जहां पर बंगलादेश और अफगानिस्तान के बीच होने वाले तीन वंडे मैचों की सीरीज के सभी तीनों मुकाबले इसी वेन्यू को होस् लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लिजिए साथ ही नोटिफिकेशन के बेल पर आल वाला वटन आन कीजिए वीडियो पसंद आये तो लाइक कीजिए साथ ही पेस्गूप पर देख रहे हैं तो लाइक और फालो जरूर कर लिजिए दोस्तों जहां तक बात जहूर आमच चौदरी क्रिकेटरी स्टेडियम चेटोग्राम की है तो इसको और भी नामों से जाना जाता है जैसे कि चेटोगांग डिविजिनल स्टेडियम या फिर वीर सिष्ट साहीद राहुल आमीन स्टेडियम इसकी इस्थापना 2004 में हुई इसी 20,000 सेटिंग कैपसिटी वाले स्टेडियम के जो दो बोलिंग इंड है स्पाने इंड और यूसीवी इंड वही पर दोस्तों बात करें इस पिछ के इंपक्ट की तो वैसे तो बाई नेचर यहां पर बैलेंस क्रिकेट देखने को मिलती है थोड़ा सा बैटिंग इस पिन गेदवाजों को भी यहां पर मदद मिलती है तो इनीशियल स्टेज में तेज गेदवाजी भी थोड़ा कुछ बेहतर करते नजर आते हैं कुल मिला के एक ऐसी पिछ है जहां पर ज्यादतर मुकाबलों में 260-260 का योग एक्सपेक्टेड होता है ODI सीरीज में कम ही मुकाबले ऐसे होते हैं यहां पर 300 प्लस के स्कोर बने वैसे अगर हम बात करें यहां के मुकाबलों की तो कुल मिला के 25 वंडे इंटरनेशनल मुकाबले इस वेन्यू पर हो चुके हैं इनमें से 10 बार पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने तो 15 बार चेज करने इस दवरान अगर हम एवरेज स्कोर देखे तो पहले इनिंग का एवरेज स्कोर 224 का तो दूसरे इनिंग का एवरेज स्कोर 190 का देखने को मिला है हाई इस टोटल भारती टीम के नाम है जो इस वेन्यू पर बंगलादेश के अगेंस्ट आठ विकेट पे 409 रन का विसाल का इस वेन्यू पर बंगलादेश के ही अगेंस्ट मातर 44 बनाके आल आउट हो गई थी जहां तक बात हाईस्ट इसकोर चेज की है तो बंगलादेश के नाम है जो कि जिम्बामबे के अगेंस्ट इस वेन्यू पर चेज करते हुए 288 रन बनाके मुकाबला जीता था तो वहीं अगर हम लोईस्ट स्कोर्ट डिफेंड की ओर देखें तो पाकिस्तानी टीम ने अपने 177 रन के छोटे से योग को भी बंगलादेश की सामने सक्सेस्पुली डिफेंड करके मुकाबला जीत लिया था वैसे ही यहां पर जो 25 वंडे इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं यहा यहां पर 200 से कम 10 बार योग बन चुके हैं तो वहीं पर 200 से 249 तक का योग 6 बार 250 से 299 तक का योग भी 6 बार तो 300 प्लस इस विरन्यू पर पहली इनिंग में केवल 3 बार अब तक देखे गए हैं वहीं पर दोस्तों बात करें अगर हम यहां की बाउंडीज की बारे में तो क कोई बहुत बड़ा इस्टेटियम यहां पर नहीं देखने को मिलता है कुल मिला के 60 से 70 मीटर के रेंज की बाउंडीज यहां पर कभर होती है तो वहीं पर अगर हम बात करें बंगलादेश और अफगानिस्तान के बीच ODI मैचों में है टुहेड इस्टेट्स की तो दोनों देशों के बीच कुल मिला के 11 वंडे इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं यहां पर बंगलादेशी टीम थोड़ा अच्छा खेलती नजर आई है इन 11 वंडे मुकाबलों में 7 मुकाबले बंगलादेश ने जीते हैं तो वहीं पर 4 मुकाबलों में अफगानी टीम ने अपना हैं 9 मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा था तो वहीं पर अफगानी टीम ने इस विन्यू पर कुल मिला के 3 वंडे मुकाबले खेले हैं और ये तीनों ही मुकाबले बंगलादेश के अगेंस्ट खेले गए हैं और इन 3 मुकाबलों में अफगानिस्तानी टीम को काफी बैतरीन क्रिक्ट खेलती है काफी रोमांचक सीरीज हमको देखने को मिल सकती है आपको क्या लगता है इस सीरीज का क्या रिजल्ट निकलेगा और किसके पच्छ में जाएगा कमेंट जरूर कीजिएगा वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यबाद दोस्तों